हेलो फ्रेंड्स मैं आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल स्वाद कड़ाई का में आज हम बना रहे हैं पालक वाला ढोकला बहुत ही हेल्दी रेस्पी है तो आप जरू ट्राई करें जिसके लिए हमें चाहिए यह हमने एक पाव मतलब धाई सो ग्राम पालक को एक नीबू का रस, दो चमच तेल, एक बड़ा चमच अद्रक लसन का पेस्ट और कटी हुई हरी मिर्च सबसे पहले हम एक बड़े बर्तन में दही डालेंगे और चीनी डालेंगे साथ ही हम जो हमने पालक प्योरी बनाई है उसे एड़ करेंगे और इसे मिक्स करेंगे यह देखिए यह अच्छी तरीके से मिक्स हो चुकी है अब इसमें हम बेसन और सूजी और बाकी सारे मसाले एड़ कर देंगे नमक अध्रक लशन का पेस्ट हरी मिर्च निम्बू का रस और तेल इनको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे जब यह मिक्स हो जाएगा हम इसमें एड़ करेंगे एक इनो और इसे अच्छी तरीके से मिलाएंगे बड़े बरतन में हमने पानी उबालने रख दिया था यह देखिए यह मिक्स हो चुका है अब एक बरतन में हम इसे निकाल लेंगे बरतन बढ़ा लें क्योंकि जब यह फूलेगा तो ऐसा ना हो कि आपका बरतन छोटा पड़ जाए इसे टैप करेंगे यह देखिए पानी उबल चुका है इसके उपर कोई छनी दर बरतन रखेंगे पोट रखेंगे और इसे अच्छी तरीके से ढख देंगे हम अब इसे 15 मिनट मीडियम हीट पर पकने देंगे 15 मिनट हो चुके हैं देखते हैं कितना गल चुका इसके अंदर ऐसे नाइफ डाल के देखेंगे अभी यह साफ नहीं निकला है इसका मतलब यह कच्छा है 5 मिनट और उबालेंगे इतने हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं अब हम इसे फिर देखेंगे यह देखिए अब यह साफ है इसे हलकासा ठंडा होने देंगे फिर हम इसमें तड़का लगाएंगे इसको टैप करके निकाल लेंगे यह देखिए कितना सौफ्टर कितना मज़ेदार बना है इसमें तड़का लगाते हैं तड़के के लिए सबसे पहले हम डालेंगे राई हरी मिर्च हीन चीनी और एंड में हम मिलाएंगे कड़ी पता थोड़ा सा चलाएंगे गैस आपने बिल्कुल मंदा रखना है थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें हम एड़ करेंगे वाइट पी तड़का तयार है गैस बंद कर देंगे और धोकला रेड़ी है अगर आपको रैस्पी पसंद आती है तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और जादा से जादा शेयर कीजिए थैंक यू फर वाचिंग यूमी ढोकला इस रेड़ी